तो क्या चल रहे है भाई लोग इंडिया फसेज निवजलेंड 30 टॉइंट बतलब अपने घर पे बुला के आसे खौन मारता है यार 168 रन से महज जीता है इंडिया ने इतना रन तो लास्ट मैच में दोनों टीम मिला के नहीं बना पा रही थी क्या हुआ कुछ मुह में गुसेडा उसके बाद गले को अधेर के नाग से बाहर निकाला उसके बाद मेरी बत्ती गुल हो गई तो इस मैट में टॉज जीता इंडिया ने और पहले लेली बैटिंग और उसके बाद हमारे गिल भाई ने जो इनिंग्स खेली है और पहले 30 बाल में गिल भाई ने 46 रन मनाये थे और उसके बाद लास्ट के 33 बाल में 80 रन मना दिये और भाई स्टेडिया में सरसुट्जी आये हुए थे तो इससे बढ़िया मोका क्या ही होता गिल भाई के लिए ये इनिंग्स खेलने का अरत का चकर बाबु भाईया अरत का चकर बहुत बेकार होता है और फिर से एक बार हमारे पीट्सिफ सौ भाई को मैच की सबसे इंपोर्टेन जिम्मेदारी जी गई बाकी फिलार्स को पानी पिलाने की तो इंडिया ने टोटल बनाए 234 लेकिन जहस्ती निजलेंड की बैटिंग स्टार्ट हुई बास ओही पे खतम हो गई भाई एं तो शूरो होते खतम हुए है तो भाई लोग आप हम देखेंगे इस मैच के फानी मिम सोचिन तेंदूलकर इंदा स्टेडियाम सुमन गिल ससुर के इंप्रेस करने के लिए कुछ भी कर सकता है सुमन गिल स्कोर हिस फास्टी 20 सेंचुरी इस इंस्ट्राग्राम डीम राइट नाव पाबू पाबू मेरे को बाब कर दो मैं तुमारे बिना नहीं रह सकता पाबू वीक जोन आप नॉर्माल बैस्मैन वीक जोन आप इ सब्सक्राइब कर देना और आपने इस भाई को मत बूल जाना मैं मिलता हूं तुमसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई